यहाँ रॉकी सोना के लिए जूस लाते रहता है। तभी सोना ठाए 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 करके गोली मारती है। पर रॉकी के पूरा पास आने के बाद ये तो फुस हो गई। यहाँ जब ये बोलना शुरू करता है तो सारे दूर दूर के लोग यहाँ सब आवाज सुनकर पीछे मुड़ते हैं, पर यहाँ ये प्यून तो सामने भी होकर इसे कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा। ये अपने पिता को 25 साल पहले ही छोड़कर चला गया था, पर आज जब इसके पिता डेथ बेड में है तो यह तुरंत ही प्रकट भी हो गया। पर इसे बताया किसने? यहाँ ये साफ साफ बोलता है कि कहानी को उसके बाबा ही सुनाएंगे, और फिर कहानी को तो ये ही सुनाने लगता है। यहाँ इतने सारे लोग मसाला और टॉर्च लिए इनके ऊपर से इन्हें घेर लेते हैं, और यहाँ ये फोन में इतना ज्यादा घुसा हुआ है कि इसे इतने सारे लोगों के आने की थोड़ी भी भनक तक नहीं लगा। ये फोन में घुसकर पक्का ही वीडियो देख रहा होगा। अरे mistakes darling का। यहाँ इतना बड़ा बॉक्स को इन जेसीबी से निकाला गया, जहाँ ये दो जेसीबी तो ऐसे दिख रहे हैं, पर यहाँ इसका दौड़ते समय यहाँ तो एक ही जेसीबी है। यहाँ जब ये इस स्टेचू को जमीन से निकालते हैं तो ये बॉक्स में बंद होता है, पर इधर तो पूरा बॉक्स ही गायब हो गया। यहाँ जब ये इस जगह आते हैं तो ऊपर के इलाके ऊपर, फिर थोड़ा ऊपर, फिर उसके ऊपर, फिर उसके ऊपर, फिर उसके ऊपर, ऐसे है। पर अगले ही सीन में ये तो पूरा ही सपाट दिखाया गया। यहाँ इस लड़के से राइफल नहीं लगता रहता है, पर रॉकी के हेलीकॉप्टर को देखते ही यहाँ तो ये राइफल पूरा ही लगा हुआ है। इस जगह इस मिरर में ये कपड़ा अभी ऐसे ढका हुआ है, पर अगले ही मोमेंट में ये तो ऐसे होता है, वो अभी बिना किसी को छुए, और तुरंत ये दोबारा ऐसे भी हो जाता है। यहाँ रॉकी अपनी सोना को जूस देने जाता है, जहाँ इसके और गोली चलता है, पर यहाँ तो सोना इधर मुड़ी ही नहीं है, तो गोली कहाँ से चलाएगी। इस जगह इस पहरेदार को बेड़ियों से लॉक किया गया है, पर ये कैसी बेड़ियां हैं? इतने बड़े बड़े हॉल्स में से तो ये हाथ और माथे को यूं निकाल सकता है, यूं। इधर चलो ये लोग ट्रेनिंग कर रहे हैं इसलिए इनके पास गन है, पर इतने दूर में दिख रहे हैं इन लोगों को गन कौन दे दिया? और ये इधर एम किसको कर रहे हैं? अबे रॉकी को मारने के प्रैक्टिस थोड़े ना चल रही है। यहाँ यह पहरेदार आउटपोस्ट वन में 300 ट्रेंड हुए लोगों को तैनात करने बोलता है, जहाँ रॉकी तुरंत ही लोगों को ट्रेनिंग दिलवाकर मुश्किल से 50 से 60 लोग ही तैनात करता है। यहाँ इनकी गाड़ी एंट्री करते रहती है, जहाँ इधर ऊपर भी गार्ड्स ही गार्ड्स हैं, पर यहाँ तो ये गायब भी हो गए। यहाँ ये बच्चे सोना को रॉकी की कहानी सुनाते रहते हैं, जहाँ ये लोग तो अपना सारा काम धाम छोड़कर कहानी के कैरेक्टर का रोल प्ले करने लग गए। और यहाँ रॉकी भी एक शुभ काम को सोना के सामने करने आ जाता है। यहाँ तो बोनस बनता है भाई। आला लड़कियों को इम्प्रेस करने के लिए क्या क्या करना पड़ता है। यहाँ ये रमिका इतने हाइट में खड़ी है, पर दूर से ऊपर तो इधर कुछ है ही नहीं। और यहाँ ये लोग भी कोई रियल नहीं है, ये बंदा यहाँ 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 भी है, गजब कॉपी पेस्ट है। यहाँ ये इस तलवार को देखकर ये इतना डर रहे हैं। ये ऐसे काम करते हैं जहाँ सामान अक्सर गिरते रहते हैं, तब तो ये वहां भी ऐसे ही करते होंगे। हाँ, हाँ, हाँ। यहाँ इन लोगों को किसी को होने का एहसास हो जाता है, इसलिए ये गन लेकर अलर्ट हो जाते हैं। जहाँ इसे तो इन लोगों के दौड़कर आने तक का आवाज तक नहीं पता चला, और ये पीछे वाले तो बस गन लेकर खड़े हैं। इन लोगों ने एक गोली तक किसी में नहीं चलाया।
गजब है भाई। यहाँ ये लड़का तेल को ऐसे छिड़का है बीच बीच में, तब तो आग पहले तेल वाली जगहों में लगना चाहिए ना, पर यहाँ तो आग सर्रा ही लग गया। यहाँ अधीरा आग की लपटों में से चलते हुए आता है, पर यहाँ तो अधीरा है ही नहीं, बल्कि इसका तो भूत यहाँ आ रहा है, क्योंकि यहाँ तो इसके पैर है ही नहीं और भूतों के पैर नहीं होते, तो अधीरा भी यहाँ पे भूत है। यहाँ ये पुल लकड़ी और सिर्फ रस्सी का बना है, जहाँ इतना भयंकर आग चल रहा है और ये तलवार से इसकी रस्सियों को काट भी रहा है, पर फिर भी मजाल है कि रस्सी कट जाए। और यहाँ जब ये रस्सी कट जाता है तो यहाँ ये पुल इस लकड़ी से बंधा है, पर अगले ही मोमेंट में अधीरा पता नहीं कौन सा जहन्नुम में रस्सी बांध दिया, क्योंकि इधर तो ऐसा कोई मटेरियल है ही नहीं। अरे कहाँ बांध दिया अधीरा भैया। और यहाँ ये तो काली रस्सी को लपेटा हुआ है और अभी अभी ये व्हाइट हो गई। और यहाँ इस पुल से गाड़ियां भी गुजरना शुरू हो गया। अरे ये रस्सियां कब जलेंगी। और इतना देर तक मैं यहाँ इस पुल के नीचे आग तक नहीं लगा। अरे भैया यहाँ क्या हो रहा है, ये गाड़ियां पास होते जा रही है होते जा रही है। अरे पुल भैया गिर जा गिर जा गिर जा रे। अरे thank God गिर गया। यहाँ सोना जब अपने बाबा के मर्डर की खबर सुनती है तो इसके हाथों के चूड़ियां गिर जाती है, पर यहाँ ये तो हाथ पूरा स्ट्रेट है, तो यहाँ तो ये पॉसिबल हो ही नहीं सकता कि हाथों के चूड़ियां अपने खुल के गिर जाए। सोना अपने बाबा की खबर सुनते ही तुरंत गाड़ी निकालकर उधर चल देती है। और अभी तो यहाँ सड़क दूर दूर तक खाली है और तुरंत यहाँ ये ऐसे करके रोड के बीचों बीच होते हैं। यहाँ रॉकी अभी सोना को बचाने निकल जाता है, जहाँ अभी यहाँ पीछे एक भी बंदा नहीं है। और अगले पल प्रकट हो गया। फिर यहाँ गाड़ी को पीछे से ठोका गया और ये तो सीधा ही उड़ गया। एंड वेट, यहाँ जीप के बंदे कहाँ उड़ गए? अरे है ही नहीं कोई यहाँ पे। यहाँ ये जीप को इतनी तेज टक्कर मारता है, पर यहाँ कार में तो इतू साहब या स्क्रैच तक नहीं आया। यहाँ रॉकी शॉटगन की एक बुलेट को सामने वाले बंदे को मारता है और यहाँ इसके उड़ने के बजाय पूरा का पूरा जीप ही उड़ रहा है। अच्छा ससुर, यहाँ रॉकी गुंडों से लड़ता रहता है, पर अब यहाँ ये दोनों तो एक ही पार्टी में हो गए। अरे नहीं एक पार्टी में नहीं, ये तो गया। इस जगह इस गाड़ी को रॉकी भैया इस एंगल से मोड़ते रहते हैं, पर यहाँ ये गाड़ी तो इस ओर से मोड़ रहा है। इधर आजू बाजू रोड के साइड कोई रास्ता नहीं है और रोड भी मस्त है, पर फिर भी ये गुंडा सोना को लेकर गाड़ी से कहीं पास में ही चला जाता है, जहाँ रॉकी तो पैदल ही आ जाता है और आजू बाजू तो कोई रास्ता ही नहीं था, तो गया कैसे इधर उधर। यहाँ ये गुंडे जब हमला करते हैं तो रॉकी के धूल उठाते ही ये डर कर रुक जाते हैं। यहाँ रॉकी इस गुंडे को ऐसे पकड़ कर फेंकता है, जहाँ ये गुंडा दूसरे गुंडे को लेकर जीप से टकरा जाता है, जिससे जीप पीछे चली जाती है। और इतनी शक्ति देखने के बाद भी ये पिटने जरूर आएंगे। और इस सिनेमा तो पैसा वसूल। यहाँ बाइक थोड़ा सा गिरता ही इसका चिथड़े चिथड़े होकर हवा में उड़ जाते हैं। इस सीन में रॉकी सबको मार तो चुका है, लेकिन सब इसके इशारे का इंतजार करते रहते हैं, तब गिरते हैं। इन गुंडों में तो गजब फ्रेंडशिप है, जिएंगे तो साथ में और मरेंगे भी तो साथ में। अबे ये क्या सीन है, गर्दन में कुल्हाड़ी लगने के बाद भी ये चलते चलते मरेंगे। अल्लाह चूतिया।
या साला। यहाँ अधीरा इसे गोली मारता है और यहाँ ऊपर के सारे लोग दो सेकंड में नीचे आ जाते हैं। ये तो लगता है जैसे ऊपर से डायरेक्ट जंप करके ही आ गए। अरे पर यहाँ तो किसी का पैर ही नहीं टूटा। यहाँ ये सारी औरतें एक जगह जमा होकर सिर्फ इसके एक न्यूज सुनने के लिए रुकी है और न्यूज सुनते ही ये रोना शुरू कर देते हैं। यहाँ चल क्या रहा है, जहाँ देखो सब एक जगह ही जमा हो जाते हैं। वहाँ कहानी बताते समय फिर यहाँ न्यूज को सुनते टाइम भी या कुछ भी होता है तो ये सब अपने काम धाम को छोड़कर सुनने चले आते हैं। मैं मैं भाई दुनिया छोड़ रहा हूँ, कितना मिस्टेक देखूं साला, कितना देखूं। इसका पार्ट टू आएगा, mistakes darling जल्दी लाएगा।